इसलिए मैं सबसे पहले और हर महादेव और हर महादेव बोल बंब बोल बंब के नारा के साथ हम लोग सबसे पहले सर्पंजी से पूछेंगे कि यहां पर क्या इस्थिती है सर्पंजी से पूछेंगे कि यहां पर क्या इस्थिती है तो सर्पंजी क्या लगता है आपको कि अभी कोंग्रेश की सरकार है और 15 साल करीब भी बीजेपी की सरकार थी तो क्या लगता है इस बार किसकी सरकार बड़ेगी सर आप के माध्यम से मैं बताना चाहूंगा कि पार्टी तो दोनों ठीक है कोंग्रेश भी ठीक है बीजेपी भी ठीक है लेकिन इससे पहले 15 साल बीजेपी की सरकार थी लेकिन जिसमें विधान सभा में जो विधायक बनते थे बीजेपी की ओर से अपना जस्पूर विधान सभा में वह हमारे पूर्वी छेत्र पूरतेंगा से जुलंगा बसता एरिया छेत्र में उनका वर्चंस बहुत ही कम नहीं है और एवाँ के परती अच्छा मतलब लगाव रखते हैं और चेत्र में उनका वागमन हमेसा रहता है जी मतलब विकास कारिया हुआ है इस चित्र में विकास कारिया तो देखा जाए तो बड़े-बड़े कारिया हुए है जैसे हमारे चेत्र के उधर बाउडर चेत्र में जैसे सलेकेरा पुलिया का निर्मान हुआ है और यहां देवगोडी जो आस्था का जगह है जो आज भव् से पूजा सावन मास में किया जा रहा है जो है अंबाटार यहां वर्चप्स काफिया अच्छा सुन्दर मंदिर का निर्मान किया गया है उनके द्वारा यहां जी और कुछ सीवा लोग भी है तो आपका नाम क्या है रविंद्र विधा का काम से खुश है इधर की जनता की खना हाँ अभी तो फिलाल आपने जो विदायक है जी जो हमारे विन्यभगत जी है वह फिलाल हमारे एरिया में तो अच्छा काम कर रहे हैं बाकी बाद उनक जो ग्राउंड रिपोर्ट उनके तरफ से है जो युवाओं के साथ उनका घोल मेल बहुत अच्छे तरीके से है तो हमारे जो इस एरिया के लोग है काफी प्रभावी थे हमारे जो विधायक जी है विने बगत जी उनसे अभी यहाँ पर माय चल रहा है सर्बंजी तो यहाँ कुछ विधायक का योगदान है यहाँ अभी तो ऐसा नहीं है उनका योगदान यह अपने बस्ता के यूद्ध यंग के द्वारा ही निकाला गया था और इनका जो भी समीति द्वारा फुटबाल दो दिवस्य परतियोगिता निकाला गया था जिसमें काफी टिम आके इनका खुटबाल परतियोगिता को होने में संपन कराया है इसलिए अभी तक कोई किसी परकार का सहयोग उनसे नहीं बोला गया है नहीं बोला गया है और यहां पे चाचा जी भी है चाचा जी क्या नाम हूँ आपका मेरा नाम घराम वस्ता की निमासी हूं और हमारे शेत्रों के नजर में करते हैं। नो इससे पहले आते था कि आते लोच इससे पहले आएक को धन्यभाद करते हैं। धन्यवाद और आपका नाम क्या है गुल्शन कुजूर हाँ मैं बोलना चाहता हूं कि वह हमेशा बढ़ियां से हमारे लिए दिया है फुटबाल जर्शी वगेरा बस एक चाहता हूं कि ग्राउंड दे ग्राउंड यहां की वालों को ग्राउंड नहीं है सरकारीक राउंड चाहिए सरपंजी और कुछ क्या नाम हुआ भाई आपका सारीब खन जी तो कुछ बलना चाहेंगे आप अभी विधान सभा चुनाव नवजदीक है अब एक दो वहिना में चुनाव है लगभग तो क्या कहना है आपका मेरा यही कहना है कि हमारे विधायक अ कर रहे ना और अगे भी अच्छा कारे करेंगे जी जी हम बहुत खूस हैं उनके कारियों से जी और और पहले की विधायक आते हैं भाई देखिए अभी तो हम लोग अभी यूथ में आ गए हैं तो अभी जो हाल फिलाल का जो पकड़ है जो नोलेज है हम लोगों को अपने विधायक के बारे में वह अभी जादा जानकर हम लोग हुए हैं उस हिसाब से जैसे कि विने भगत जी हैं वो बार-बार हमारे च्छेतर में आते रहते हैं वो बार-बार जितना भी यूवा है महिला है हमारे जितने एरिया के ग्रावाशी हैं सबसे उनका बेट मुलाकात सबकुछत अच्छा तरीके से रहा है तो पहले के विधायक के बारे में तो इतना खास जानकारी नहीं रहा है हमको लेकिन अभी हमारे जो विधायक है ब्याएं विने भगत जी उनका यहां कि जो ब्योहार आश्रन सब कुछ हमारे प्रती बहुत अच्छा है अच्छा है ना जी तो यह हैं कमिटी यहां पर जो मैच चल रही है इनके कमिटी के अध्यक्ष है तो इनके तत्वधान में चल रहा है यहां पर मैच तो आज के टीम के बारे में बताएंगे मैच के ब पाए तो आज फाइनल होना है इस मुकाबले का तो हमारे जितने तीम आई थी यहां पर लगभग टोटल अपन बोले तो 40-45 टीम आ चुकी थी यानि कि इधर उधर के गाउंवाले आके अपना जो भी टीम यहां पर साके दिये थे उस हिजाब से अपने यहां लगभग 40-45 ट डिया जाएगा फर्सट वाले को बड़ा खसी अच्छा सेटेंद को छोटा खसी थाड़ को छोटा और फोर्त को दिया जाएगा जोड़ा ने सी नशी मुर्गा तो मतलब यहां पर जैसे की जानी रहे हमारे जस्पूर शेत्रा में उत्सा भूंते खेल को लेके फुटबॉल खास करके बहुत थोड़ा हाई लेवल में चलता है हमारे एरिया में तो उस हिसाब से हमारे जो खिलाडी है उनका उत्सा बहुत जोर सोर से रहता है खास करके खसी वासी है हमारे ग्राम बस्ता जोलंगा के जितने भी ग्राम वासी है सभी का योगदान राटाइस टूर्नामेंट को सफल कराने में उनका भी मैं बहुत बहुत अभार ब्यक्त करना चाहूंगा जी धन्यवाद भाई यहीं पे जोलंगा के जर्श्ट बगल में विधायक का एक कारकरम था मैं वहीं पे पहुच चुका हूं यह तो लोगों का प्रेम है आज चुके सावन समार का यह आखरी दिन है इसलिए मैं सबसे पहले और हैर महादेव बोल बम के नारा के साथ हम लोग सिर्की कोना से कलश यात्रा के रूप में जल लेकर यहाँ पर यह जो शिव मंदिर है यहाँ पर हम यहाँ पर समापन किये बहुत ही प्रेम है लोगों का अगात प्रेम है आज लोगों मुझे बहुत प्रेम देते है और प्रेम लेते है आज लोगों का प्रेम के कारण है यह सुन्दर मंदिर मैं बनवाया हूँ पांच लाख रुपिय का यह मंदिर है और बोरिंग करवाया हूँ यहाँ पर लोगों का एक आस्ता का केंद्र है अबानार यह फले फुले आगे बढ़े आज मैं भोले बाबा से ही अर्जी बिंते करता हूँ कि किसी भी लोगों को किसी भी प्रकार का कोई दुख तकलिप न हो आप मुझे ताकत दे जस्पूर विदायक होने के नाते मुझे ताकत दे ताकि हमारे जस्पूर छेत का मैं विकास कर सकूँ और हमारा जस्पूर छेत दिन दुगने राच्चोगने उनत्ति करते जाएं ये तो लोगों का आगाध प्रेम है देखे बाजा गाजा के साथ मैं कहीं भी जाता हूँ स्वागत करते हैं हमारे आज शादिरल के मुकमंत्री जी को भी मैं धनवाते ना चाहता हूँ कि वो हमारी धार्म का चेच को आगे बढ़ा रहे हैं राम वान गमन पत को अजविक से कर रहे हैं मैं भी आज मुने के नक्स कदम पे चलते हूँ हमारे धार्मिक छेत्र में हो चाहे हमारे समाजिक छेत्र में हो चाहे राजनितिक में छेत्र में हो चाहे हमारे रिति रिवा बात कर पाते हैं यही है ऑमारा अगात प्रेम लोगों का प्रेम मिलता है यही है नहीं हो बतो आपुछ समय मैं कूछ बीश ही जासरुके उन्हों को देखे मैं तो जैसे में वीधायक बना जैसे मैं विधायक जैसे ही मैं विधायक बना और पूरे पांचों साल मैं पूरा छेत्र में सक्रिय रहा लोगों के बीच में गया क्योंकि मुझे पता है इंसान खाली बदन आया है खाली बदन जाना है जो कि हम माना जीवन पाएं है तो कुछ अच्छा कर्म करका जाना है ताकि इनसान को नामो आज विधायक क्या कर रहा है पूरे छेत्र में आज जगए जगए मैं पुलिया बन वा रहा हूं सड़के बन वा रहा हूं अस्पताल खुलवा रहा हूं लोगों के बीच में जाता हूं बच्चों को प्रोसाहन देता हूं पढ़ाई लिकाय करने का इलाज के लिए सहियो क करता हूं आज जस्पूर का जनता विकास को देखा है और वो बोलते हैं बाबो तुम काम करते जाओ आज हम तुमारे साथ हैं और मैं आगामे चुनाव में यही बोलना चाहूंगा कि लोग विकास को देखा है और लोग विकास के रास्ते पर चलना पसंद कर रहा है और उमित के नजर से देखते हैं कि हाँ विने बाबू है जो लोगों के सुक्दुक का साथी बना हुआ है और मैं बार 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 बोलता हूं मेरे विधायक बनने के बाद में आज असली पहले जस्पूर छेत्र में लोगों को जाती और धर्म के नाम पर लड़ाए जाता था संप जी कोचा है आज हर कोई विकास के रास्ते पर चल पड़ा है आज जस्पूर में भी दिन दुगना जस्पूर को लोग आज दिन दुगने राजचोगने उनत्ति करते जाएं ऐसा लोगों का एक उम्मीद है यही मैं कहूंगा जी लेवाद भी आ पैल आज के आज बाद लेवाद है क्यों पालते की छो suponने क्यों मौने दूबाते की लगारखं उय्का है तुर में भी मैं!